Point to be noted, I like English का मतलब होगा मुझे अंग्रेजी भाषा पसंद है। यहां पर ये जो इंग्लिश आ रहा है it is working as a language, but I like the English, अगर आपने अंग्रेजी भाषा के आगे इंग्लिश के आगे द लगा दिया तो इसका मतलब होगा English speaking people, English speaking people, the people who speak English, उनको कहेंगे the English. So I like the English मतलब मुझे अंग्रेज पसंद है, मुझे अंग्रेजी भाषा बोलने वाले लोग पसंद है। है नहीं सेंटेंस है। Okay, I like English and I like the English, क्या डिफरेंस है समझ में? ऐसे ही मैंने कहा, ध्यान देना, the English defeated the French in the war. युद्ध में इंग्लिश ने फ्रेंच को डिफीट कर दिया, हरा दिया। तो इसका मतलब अंग्रेजी भाषा ने फ्रेंच भाषा को नहीं हराया। अंग्रेजी बोलने वाले लोग जो हैं अंग्रेज, उन्होंने जो फ्रेंच बोलने वाले जो फ्रांसीसी हैं उनको हराया। That is the meaning of this particular line. Generally बच्चे को है ना पढ़ने के बाद समझ में आया, तो ये डिफरेंस किसके कारण हो रहा है? Only because of this article the. तो Article The जो है ना, इसको अंडर एस्टिमेट मत करना। Article The बहुत ही टेढ़ी और अलग प्रकार की चीज है, इसलिए मैं चाहूंगा कि आप एक एक चीज को समझ के स्टडी करें ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो सबसे पहली चीज तो द जो है एक डेफिनेट आर्टिकल है। अब डेफिनेट आर्टिकल होने से इसका उपयोग कहां करना है, जो चीज निश्चित हो, डेफिनेट हो। जैसे देखो मैं आपके सामने एक लाइन लिखता हूं, आप खुद समझ जाओगे। मैंने कहा I met a boy, मैं एक लड़के से मिला। अब यहां पर आपने क्या लगाया, लड़के आगे ए लगाया, और वह लड़का बहुत होशियार था। अब आगे देखो, and the boy was very intelligent. ये लो भाई, अब मुझे बताओ आपने क्या किया, आपने पहले लिखा अ बॉय, आपने आगे लिखा the boy. आपने पहले कहा I met a boy, मैं एक लड़के से मिला। आपने आगे कहा the boy was very honest, the boy was very honest, वह लड़का कैसा था, बहुत ज्यादा ईमानदार था। बताइए क्या डिफरेंस है दोनों में? जब आप लड़के से पहली बार मिल रहे हो तो वो लड़का आपके लिए क्या है, अनिश्चित है, इंडेफिनिट है, इसलिए आपने वहां इंडेफिनिट Article A लगाया। लेकिन जब उसी लड़के का दोबारा जिक्र आपने किया तो वहां आपने द लगाया। तो यह विशेष ध्यान देना है कि द का उपयोग कहां होता है। जैसे देखो मैं आपकी एक स्टोरी सुनाता हूं, सुनना। अब आप यहां पर देखो इस स्टोरी के अंदर और भी हम इसको लिखना चाहते हैं, बॉडी खत्म हो गया, कोई बात नहीं। देखो इधर कहां कहां पर आर्टिकल यूज हुआ, वंस अपॉन अ टाइम, तो ये एक फ्रेज है, यहां हमने Article A लगाया। पूरा अटेंशन दो।
ठीक है, तो ए लगाया। There was a king, king का फर्स्ट टाइम जिक्र हो रहा है इसलिए अ किंग हमने कहा है। आर्टिकल को प्रैक्टिकली समझो, रटने वाला विषय नहीं है आर्टिकल, है ना। चलिए, the king was very brave. अब देखो यहां क्या लगाया हमने, द। अब यह पहले हमने अ किंग लगाया, अब हमने द किंग लगाया। ऐसा क्यों हो गया? क्योंकि पहले जो किंग था, आप पूरी स्टोरी के अंदर जहां भी किंग आया ना ढूंढ लो, वहां पर आपको द ही लगा मिलेगा। देखो यहां द लगाया हमने क्योंकि एक बार किंग का जिक्र हो गया, अब द किंग, और ढूंढो कहां किंग लिखा है, जहां जहां किंग आएगा ना, ये देखो ये आया द किंग, और ढूंढो कहीं पर किंग लिखा होगा तो वहां द लगाना ही पड़ेगा, और नहीं लगाया तो अभी लगाने की जरूरत है हमें, क्योंकि अब वो किंग डेफिनेट हो गया, वही किंग जिसके बारे में ये स्टोरी शुरू से चल रही है। अब अगर आप कहीं भी मान लो आप यहां पर ऐसा लिख दोगे अ किंग सा अ लॉयन, एक राजा ने एक शेर को देखा, नहीं, the king सा अ लॉयन। अब अ लॉयन क्यों लगा बताओ? क्योंकि इस लॉयन का इस स्टोरी में पहले कहीं जिक्र नहीं है। अब ये लॉयन की एंट्री हुई है, और जब किसी की एंट्री होती है तो वो इंडेफिनिट होता है, लेकिन एंट्री होने के बाद में वो डेफिनेट हो जाता है। अब देखो अ किंग यहां लिख दिया हमने, अब अ किंग के बाद में यहां पर हमने आगे देखो द लॉयन लिखा, पहले हमने अ लॉयन लिखा, फिर हमने द लॉयन लिखा। ऐसा क्यों किया हमने? क्योंकि अब लॉयन की एंट्री हो गई है, लॉयन अब निश्चित हो गया, मतलब द लग जाएगा। दूसरी बात, फॉरेस्ट के केस में देखो कहां गया, टू फॉरेस्ट, द डायरेक्ट क्यों लगाया? क्योंकि जिस स्टोरी में जो राजा है उसी के आसपास जो जंगल होगा वहां वो गया। अगर हम ये बोलेंगे वेंट इनटू अ फॉरेस्ट, तो इसका मतलब होगा एक जंगल में गया वो, एक अनिश्चित जंगल, पता नहीं वो जंगल कहां था, we don't know about this story. जैसे देखो मैंने कहा boys are running on the road, boys are running on the road, तो ऑन द रोड क्यों बोला हमने? ऑब्वियसली उसी रोड पर दौड़ रहे होंगे जहां वो लड़के हैं। जैसे आप किसी से बात करो और आपने कहा कि मैंने देखा कुछ लड़के रोड पर दौड़ रहे थे, I saw some boys were running on the road, तो जहां आपने देखा वहीं पर वो जो लड़के हैं उसी के आसपास जो रोड होगा उसी पर दौड़ रहे होंगे वो, इसीलिए यहां पर द रोड ऑटोमेटिक लग जाता है। इसमें ये नहीं कि भाई एक रोड है और फिर रोड निश्चित होगा तो द लगाओगे, यहां वो नियम फिट नहीं होता है। आर्टिकल बहुत ही प्यारी चीज है भाई, इसकी मदद से छोटी छोटी जितनी भी राइटिंग मिस्टेक्स होती है ना आपकी, ये सब कम कर सकते हो। And that's why don't take it for granted. Articles are very important and they are used to show the accuracy in your language. And if you have a good command over article, you can eradicate hundreds of mistakes, right? चलिए, तो ये आपको यहां पर देखो, ऐसे देखो एक बार और ये किंग आया, यहां भी हमने द किंग लिखा देखो, राइट। तो मैं आप सबको ये बताना चाहता हूं, ये देखो फॉरेस्ट आप निश्चित हो गए, द फॉरेस्ट लग गया। So overall one thing that I want to say, अच्छा यहां पर हमने Article A क्यों नहीं यूज किया बताओ? ऐसा क्यों लिखा the king was very, the king was a very brave, क्यों नहीं लिखा? वो इसलिए नहीं लिखा क्योंकि वहां पर बाद में नाउन नहीं आया है, इसलिए नहीं लिखा, ठीक है ना।
I have a copy, मेरे पास एक कॉपी है। दूसरा देखना, I have the copy which you gave me. क्या अंतर है दोनों वाक्य में? यहां पर द लगाया, यहां पर ए लगाया, ऐसा क्यों हुआ बताऊं? क्या लॉजिक है ऐसा लगाने का, बताइए। What is the logic behind it? यहां मतलब निकल रहा है एक कॉपी और यहां निकलेगा द कॉपी, मतलब मेरे पास वही कॉपी है जो आपने मुझे दी थी। तो ये कॉपी कैसी हो गई? ये कॉपी आपकी डेफिनेट हो गई, और डेफिनेट थिंग्स के आगे, निश्चित वस्तुओं के आगे डेफिनेट Article The का उपयोग होता है। That's why ऐसा हो रहा है। आ रही बात समझ में? देखो मैंने कहा the boy who helped you, लड़का जिसने आपकी मदद करी, मतलब कौन लड़का जिसने आपकी मदद करी, निश्चित हो गया, द लगा। The boy who helped you is my friend. देखो क्या बोला हमने, the boy, ठीक है, क्या बोला हमने, the boy, the boy who helped you, लड़का जिसने आपकी मदद करी, is my friend, वो मेरा फ्रेंड है। देखो ये सारी चीजें तो आपको सबको पता है, ये छोटे छोटे बच्चों को भी याद करवा दी जाती हैं कि द का उपयोग कहां होता है, तो बोला द का उपयोग name of rivers, name of oceans, name of important buildings, name of river मतलब the Ganga, the Yamuna, the Narmada, name of oceans the Pacific, the Red Sea, the Indian Ocean, name of important buildings the Rashtrapati Bhavan, the White House, name of newspaper the Times of India, the Hindustan Times, uh, before the name of ships, trains and plane, है ना, the Titanic, the Rashtrapati Bhavan, uh, the Rajdhani Express, the Kingfisher Airline, before the name of religious communities, the Hindus, the Muslims, before the name of empire, the Egypt, the Mughals, है ना, before the incident of history, the Quit India movement and all, before the dynasty, the Raghuvanshi, the Vikrant, name of political parties, the BJP, the Congress, you know, name of religious books, the Ramayana, the Quran, इन सबके साथ में यूज होता है। इसके अलावा जो वस्तु यूनिक हो, है ना, अच्छा एक ये वो भी याद रखना, आपकी जो सुपरलेटिव डिग्री होती है, ठीक है ना, उसके आगे भी दिल लगता है सुपरलेटिव डिग्री में, आगे मैं बताऊंगा आपको। जो वस्तु यूनिक होता है सभी प्लेनेट एवं तारों के नाम के आगे भी यूज करते हैं, the sun, the moon, the earth, the world, the universe. लेकिन याद रखना कभी भी the heaven, the hell, the God, the parliament का उपयोग नहीं होता है, विशेष ध्यान देना है। व्यक्ति विशिष्ट के पद के पूर्व भी द का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना, तो ये आप, अ, एक बार पढ़ लेना। ऑर्डिनल नंबर्स जो होते हैं, देखो नंबर्स दो प्रकार के होते हैं इंग्लिश में, एक होता है ऑर्डिनल, दूसरा नंबर होता है कार्डिनल। ऑर्डिनल नंबर किसको कहते हैं? First, second, third, fourth, fifth, six, ये देखो ये ऑर्डिनल नंबर होता है।
फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, ये सब आपके ऑर्डिनल नंबर होते हैं। और कार्डिनल नंबर होता है वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, ये सब आपके क्या होते हैं? कार्डिनल नंबर। तो कार्डिनल नंबर, ऑर्डिनल नंबर दोनों के बीच में डिफरेंस को देख लो किस तरीके से आपका वर्क कर रहा है, right. Musical omission of article, भैया ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओमिशन ऑफ आर्टिकल का मतलब होता है जीरो आर्टिकल। आर्टिकल कहां आप नहीं लगाना है, आपको ये कहीं कहीं नहीं पढ़ने को मिलेगा। आपको हर जगह ये मिलेगा आर्टिकल कहां लगाना है, आपको ये भी पता होना चाहिए आर्टिकल कहां नहीं लगाना है। तो भैया आर्टिकल जो है name of town, city, game, season, country, subject, language, colours, disease के आगे आर्टिकल का उपयोग नहीं होता है। मतलब आप फिजिक्स के आगे द फिजिक्स नहीं बोल सकते, केमिस्ट्री के आगे द केमिस्ट्री नहीं बोल सकते, लैंग्वेज में आप ऐसा नहीं कह सकते कि I know the English. I know the English का मतलब क्या होगा पता है? मैं अंग्रेज को जानता हूं, ठीक है। लेकिन अगर आपको अंग्रेजी आती है तो आप सिर्फ इतना बोलो I know English. अगर किसी भाषा के आगे द लगा दिया ना तो उसका मतलब होगा भाषा को बोलने वाला व्यक्ति, ठीक है। अगर किसी भाषा के आगे द लगा दिया तो उसका मतलब क्या निकलेगा? उस भाषा को बोलने वाला व्यक्ति, ठीक है ना। ये इस तरीके से आपका होता है। इसके बाद देखो नेक्स्ट, ये देखो जैसे यहां लिखा है I live in the Khandwa, ये गलत है, और I live in Khandwa ये सही है। She likes to play the hockey ये गलत है, she likes to play hockey ये सही है। चलो आगे देखते हैं हम लोग, ये पढ़ लेना आप लोग। हाँ, यहां से आपको ये एक्सरसाइज आपकी स्टार्ट हो गई है। कोई बताएगा फर्स्ट वाले में क्या आंसर आना चाहिए? बताओ। He gave blank one rupee, options are A, An, the या कुछ भी नहीं। चार ऑप्शन है आपके पास, बताओ क्या आएगा फर्स्ट वाले में। देखिए एवरीवन, सबसे पहले यहां लिखा वन रूपी। वन रूपी का मतलब होता है एक रुपया। क्या मतलब होता है? एक रुपया। अब अगर आप यहां मान लो ए लगाते हैं, वैसे देखो ओ से शुरू हो रहा है तो ओ का साउंड नहीं है यहां पर, यहां पर साउंड किसका है? व का। व का साउंड है मतलब कॉन्सोनेंट साउंड है, वैसे नियमानुसार ए लगना चाहिए। लेकिन आप जब इसे बोलोगे वन रुपी, आप ए लगाओगे तो इसका मतलब क्या निकलेगा? एक एक रुपया, एक एक रुपया, जो कि एग्जिस्ट नहीं करता है, एक एक रुपया नहीं होता इंग्लिश में। इसलिए आप कहोगे he gave me a one rupee, यहां पर कुछ भी नहीं लगाना है, सिर्फ आपको क्या बोलना है, he gave me one rupee, ये सही है आपका, उसने मुझे एक रुपया दिया। हां, अगर मैं यहां पर यह लिख दूं वन रुपी कॉइन, क्या लिख दूं? वन रुपी कॉइन, तो क्या आएगा बताओ? यहां पर मैंने रुपी के बाद में यहां पर ये इसको फुल स्टॉप का हटा के कॉइन लिख दिया, वन रुपी कॉइन। आप बताइए यहां क्या आएगा? ए आएगा, एन आएगा, द आएगा कि कुछ भी नहीं आएगा?
ठीक है ना। अब आपको भैया यहां पर क्या लगाना है, अब आपको यहां पर he gave me a one rupee coin, coin लिखा है, इसके कारण ए लगेगा, ठीक है। अच्छा मान लो ये वन को हटा देते हैं, अभी हमने वन को हटा दिया, अब बताइए क्या लगेगा। He gave me blank rupee, a rupee, an rupee, the rupee या कुछ भी नहीं। वन को हटा दिया हमने, जल्दी बताओ। अब ये सोच रहे होंगे सर ये तो ऐसे ऐसे सवाल पूछते हैं आप, तो ये ऐसा कोई परीक्षा में, अरे भैया जब नॉलेज होगा ना तो सब समझ में आएगा। जिसको आर्टिकल समझ में आ रहा है ना वो आंसर करेगा, और जो तुक्के लगाने वाले लोग हैं ना वो नहीं कर पाएंगे। <laughs> अब अगर मैंने यहां से वन को हटा दिया, सिर्फ रूपी लिखा है, तो भैया यहां पर ए लगेगा। He gave me only two minutes, he gave me a rupee, अब यहां ए लगेगा। उसने मुझे एक रुपया दिया, एक रुपया, अ रुपी। अगर मैं यहां एस लगा दूंगा रुपीज, तो आप कुछ नहीं आएगा, ठीक है, ऐसी बात है, इसलिए कहते हैं English is very funny language. Now would you like to have a cup of tea, क्या आप एक कप ऑफ टी, एक कप चाय लेना चाहेंगे? Blank room is airy, room कैसा है? एरी है, एरी है मतलब हवादार है, ठीक है भैया। अब जब रूम को आप हवादार बता रहे हो, मतलब यहां फिर आपको क्या लगाना है? द लगाना है। द रूम इज एरी, क्या लगाना है? द रूम इज एरी, क्योंकि आप उसकी विशेषता बता रहे हो। रूम को आपने हवादार बोल, बोल दिया, इसका मतलब क्या है? वो रूम आपका देखा पर का हुआ, जब देखा पर का है मतलब वो निश्चित रूम है, रूम निश्चित रूम है तो द लगेगा। कालिदास इज द लगेगा यहां भी, द शेक्सपियर ऑफ इंडिया। जब किसी फेमस व्यक्ति की तुलना किसी दूसरे फेमस व्यक्ति से की जाती है तो यह एक्सेप्शन है। शेक्सपियर एक सरनेम है, विलियम शेक्सपियर, ठीक है, ये एक सरनेम है, तो सरनेम के आगे थोड़ी आर्टिकल लगाते हैं, लेकिन यहां पर लगा रहे हैं द, क्योंकि तुलना करने में यूज हो जाता है।